Alright ladies and gentleman, मेरा नाम है अर्पित पाठक, आप हैं outside Dalal Street. आज हम एक बेहद ही गंभीर मुद्दे की बात करेंगे। ये मुद्दा है एडवाइजरी यानी stock market tips से रिलेटेड। सबसे पहले अभी तक आप सबको पता चल चुका होगा कि भारत के एक बड़े बिजनेस हाउस पर SEBI ने एक्शन लिया है। एक्चुअली बिजनेस न्यूज़ चैनल पे तो नहीं, लेकिन उसमें आने वाले so called stock market experts पर। सबसे पहले इसकी पूरी डिटेल मैं आपको दे दूं। अगर आप SEBI की वेबसाइट पे आओगे, SEBI की वेबसाइट में 8 फरवरी का ऑर्डर देखोगे तो यहाँ पर सीधे पहला ऑर्डर आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों ये 127 पन्ने की रिपोर्ट आपके सामने ओपन हो जाएगी। सबसे पहले अगर आप इस टाइटल, इसका शीर्षक देखोगे तो बिजनेस चैनल कौन सा है, zee business चैनल पर सो कॉल्ड गेस्ट एक्सपर्ट के द्वारा स्टॉक मार्केट रिकमेंडेशन के नाम पे चल रहा था बहुत बड़ा SCAM, जिसे आप कह सकते हो फ्रॉड। सबसे पहले इनमें से कौन-कौन से नाम आए हैं, टोटल 15 लोगों पर SEBI का एक्शन हुआ है। इनमें से एटलीस्ट 5 वैसे नाम हैं जो आपने इनको टीवी पे लगातार सुना और देखा होगा zee business के चैनल पर। इन्हीं को प्रमोट किया जाता था as a stock market expert के नाम से। सबसे पहले आप Kiran Jadhav, Ashish Kelkar, जो कि ऑलमोस्ट एक ही कंपनी से दोनों ही बिलोंग करते हैं, Himanshu Gupta, इनका काफी पॉपुलर बिगुल हुआ करता था, हिटमैन हिमांशु के नाम सर काफी फेमस थे ये भी, Mudit Goyal ये भी काफी फेमस थे। और उसके बाद एक फीमेल पैनलिस्ट जिनको कई ज्यादा कहा जाता था कि यार ये हमारे पैनल पे एकमात्र फीमेल हैं और काफी उनको बड़ा चढ़ा के बात किया जाता था, ये zee business पे देती थी सिमी के नॉन स्टॉप शेयर्स और नॉन स्टॉप लॉस या नुकसान करवा देती थी अपने दर्शकों का। तो ये 5 ऐसे नाम हैं जिनको आपने लगातार न्यूज़ चैनलों पर देखा होगा दोस्तों। बट ये केस है क्या, सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं ये पूरा केस या कार्रवाई जो SEBI के द्वारा की गई है वो क्या है। इन सारे लोगों पर टोटल 15 लोगों की लिस्ट है, इन पे लगभग 7.5 करोड़ के आसपास का पेनल्टी या फाइन लगाई गई है। बेसिकली बताया गया है कि सात साढ़े सात करोड़ रुपए ये जो भी हैं इन्होंने गलत तरीके से कमाए हैं शेयर बाजार में। ये करते क्या थे, ये लोग आपको फ्री में स्टॉक मार्केट एडवाइस या टिप्स देते थे, लेकिन बहुत ही चालू लोग थे ये सब। ये क्या करते थे, आपको फ्री मार्केट tips या एडवाइस देने से पहले ये कुछ लोगों के साथ ये टिप्स को शेयर करते थे। यानी अगर आपको 11 बजे ये टिप्स न्यूज़ चैनल पे मिल रही थी, उसके पहले ही ये टिप्स किसी और इंसान को दस बज के पचास मिनट पे, दस मिनट पहले, पांच मिनट पहले ही दे देते थे। इनमें से सबसे प्रमुख नाम निकल के आ रहा है निर्मल कुमार सोनी का। ये सारे एक्सपर्ट मिलकर निर्मल कुमार सोनी को ये टिप्स पहले ही दे देते थे।
अब जैसे ही निर्मल के पास ये टिप्स आ जाती थी, वो उस स्टॉक में अपनी पोजीशन या फ्यूचर एंड ऑप्शन में अपनी पोजीशन बना लेता था। लेकिन जैसे ही इन लोग टीवी पे वही स्टॉक को रिकमेंड करते थे, मासूम retail traders ये सोच के कि आज ही मैं बड़ा मुनाफा कमाऊंगा, टीवी में फ्री एडवाइस लेकर उस शेयर में तुरंत पोजीशन बना लेते थे। लेकिन होता क्या था, जैसे ही retail traders उसमें पोजीशन बनाते थे तो ये इंसान अपनी पोजीशन को बेच देता था और मिनटों में, कुछ ही मिनट्स के अंदर लाखों का मुनाफा कर लेता था। अब ये भी आदमी थोड़ा चालू था, ऐसा नहीं करता था कि टोटल पूरा पैसा अपने अकाउंट से करता था, इसने कुछ कंपनियां खोल रखी थी। ये पूरा SCAM या फ्रॉड कैसे होता था, यहाँ पे SEBI ने पूरी इलस्ट्रेशन बना के दिया है, पूरा डायग्राम बना के दिया है। आप देख सकते हो ये पांच एक्सपर्ट हैं जो कि गेस्ट एक्सपर्ट के नाम से zee business के चैनल पे आते थे। और इंटरेस्टिंग बात क्या है कि ये पांचों आपस में लिंक्ड थे। इनफैक्ट SEBI ने इनके व्हाट्सएप पे जो चैट करते हैं ना, व्हाट्सएप चैट की पूरी डिटेल देखी गई। इन लोग एक दूसरे को बताते थे कि हम ये शेयर रिकमेंड करने जा रहे हैं और सारी चर्चा, कितना मुनाफा है, सारी चीजें अपने में चर्चा करते थे, बात करते थे। फिर ये निर्मल कुमार सोनी के नाम के इंसान को ये टिप्स पहले ही दे देते थे और ये फिर अपनी तीन कंपनीज से, जो Kanha trading company, Manan share com private limited, Sar commodities private limited, इन सारी कंपनीज के थ्रू उसमें बड़ी पोजीशन ले लेता था और मिनटों में बड़ा पैसा कमाता था। इनका नाम क्या है? प्रॉफिट मेकर। अब जैसे इसको मुनाफा हो जाता था, ये मुनाफे का एक बड़ा हिस्सा इन पांच एक्सपर्ट के साथ बाद में शेयर कर देता था। इनमें से सुमी, Simi Bhaumik, जो कि एक I think Kolkata से पैनलिस्ट आती थी, ये उससे भी एक कदम आगे थी। ये ना ही सिर्फ निर्मल को वो इन्फॉर्मेशन पहले भेज देती थी, बट अपने घर पे अपने पतिदेव यानी पार्थ सारथी धर को भी ये इन्फॉर्मेशन पहले ही प्रोवाइड कर देती थी। यानी पूरा मासूम इन्वेस्टर को बेवकूफ बनाने का काम चल रहा था ये so called trading tips, investment tips के नाम पर। और आप जानते हो ये बिजनेस चैनल कैसे ऑपरेट करते हैं, ये हमेशा हमेशा आपको हर समय कुछ ट्रेडिंग टिप्स देते रहते हैं। अच्छा दोस्तों, अब मैं सवाल पूछूंगा इन बिजनेस हाउसेस से। अभी ये घटना ऐसा नहीं है कि सिर्फ zee business पे हुई है, आपको सुनाई दिया होगा कि यार सीएनबीसी में भी एक काफी बड़े I think anchor थे, बहुत हाई पोजीशन पे थे, वो भी SEBI के रेडार पे आए थे, वो भी front running का SCAM कर रहे थे। और यहाँ पे zee business के प्लेटफॉर्म पे भी ये सारे सो कॉल्ड शेयर बाजार के एक्सपर्ट इस तरह का फ्रॉड कर रहे थे। मैं सवाल पूछूंगा, मुझे पक्का क्लियर है कि यार जो Anil singhvi जी हैं, जो zee business के I think managing editor हैं, काफ़ी बढ़िया पोजीशन पर हैं, उनको ये सारी इंफॉर्मेशन नहीं थी, ये हंड्रेड परसेंट मैं मानता हूँ। लेकिन मेरा उनसे सवाल ये है कि सर जब आप हर चीज़ में सवाल पूछते हो, जो कि इसीलिए आपकी इतनी वैल्यू है मार्केट में, आप सवाल पूछते हो जब ज़ीरोधा डाउन हो जाता है, आप सवाल पूछते हो सरकार से अगर कोई वो खराब स्कीम लेके आती है, आप सवाल पूछते हो और सबसे ज़्यादा आरोप लगाते हो सारे सोशल मीडिया वालों पर, और बिल्कुल सही करते हो सर। अगर कोई भी टिप्स कहीं पे भी मिले और गलत तरह से काम काज किया जाए तो आपका सवाल उठाने का हक है, जैसे हमारा है। अगर हम भी यूट्यूबर्स हैं, यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं, हमारा भी हक है। लेकिन सर आपके इतने बड़े मीडिया हाउसेज में इसका एक भी वीडियो नहीं है, इस पे आपने एक भी क्लैरिफिकेशन नहीं दिया। आपके नाक के नीचे इतना बड़ा कारनामा हो रहा था, मैं बिल्कुल मानता हूं आपको नहीं पता था, लेकिन क्या आपको वही दर्शक जिनको आप बोलते हो कि आज हम नंबर वन बिजनेस चैनल हैं, आप बताते हैं कि यार zee business के सबसे ज़्यादा दर्शक हैं, आप बताते हैं बजट के दिन हमको इतने लाखों लोगों ने देखा, आप बताते हैं कि बजट के दिन बच्चे भी हमें देखते हैं, तो क्या आपकी ये जिम्मेदारी नहीं बनती है कि इस पे आइए क्लैरिफिकेशन दीजिए? और क्लैरिफिकेशन ये नहीं चाहिए कि गलती हो गई, हम जानते हैं सर गलती हो गई और सबसे होती है, हम बिल्कुल नहीं कहते हैं कि सर ये बिजनेस चैनल की गलती थी, नहीं, आपके साथ ही ये फ्रॉड हुआ है, जैसे दर्शकों के साथ फ्रॉड हुआ है वैसे आपके साथ भी फ्रॉड हुआ है। लेकिन हम चाहते हैं कि सर आप एक पॉलिसी निकालो ना यार, आपके चैनल पे सच में गलत काम हो रहा है, और मैं बताता हूं क्यों। बजट के दिन, बजट के दिन आप कहते हो कि हम हर आधे घंटे में एक कॉल देंगे, चाहे पुट की चाहे कॉल ऑप्शंस की, हर आधे घंटे में। अब आप एक बात बताओ सर, बाजार आप चलाते हो या आपके एक्सपर्ट चलाते हैं क्या? जो कॉल कोई भी देगा, कॉल ऑप्शन देगा, जब कॉल ऑप्शन का सेटअप बनेगा तभी तो आप कॉल ऑप्शन दोगे। तो आप ऐसे कैसे गारंटी कर सकते हो कि बजट के दिन हर आधे घंटे में कॉल देना है? कैसे कर सकते हो जब बाजार में सेटअप ही नहीं है? तो आप अपने हिसाब से कॉल ऑप्शन, पुट ऑप्शन या आपके सो कॉल्ड एक्सपर्ट कैसे दे सकते हैं? बस अपनी व्यूअरशिप बनाने के लिए हर समय कॉल और पुट ऑप्शन, जब से बाजार खुलेगा सवा नौ से, उसके पहले से कॉल पुट ऑप्शन शुरू हो जाती है और जब तक बाजार बंद होता है कॉल पुट ऑप्शन दिए जाते हैं। क्या हर समय हर मिनट पे एक ट्रेड अवेलेबल होती है आपके पास? क्या ये संभव है? ये तो कॉमन सेंस से बंदा कह दे कि हर मिनट पे हमारे पास ट्रेड अवेलेबल नहीं होते। और सर आप अपने मुंह से खुद कहते हो कि दस ट्रेड करोगे तो ब्रोकर के लिए करोगे, इसके लिए करोगे, उसके लिए करोगे, तो यार ये आप कैसे गारंटी कर सकते हो जब आपके पैनलिस्ट आते हैं हर आधे घंटे में एक कॉल मिलेगी? ये कैसे आप बोल सकते हो कि बजट के दिन हम दे देंगे आधे घंटे में कॉल? ये सारी जो स्कीम है ना नंबर वन बनने की, कि तुरंत रिकमेंडेशन, हर समय टिप्स देना, वो गलत है। और आप भी जानते हैं, ये आप भी जानते हैं, आपका एक बहुत अच्छा चैनल है, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, पर कृपया ध्यान दीजिए इन सारी चीजों पे, जिस तरह से आप सोशल मीडिया पे सवाल उठाते हो, जिस तरह से आप कोई ब्रोकर डाउन हो जाता है उस पर सवाल उठाते हो, वैसे ही एक बार अपने न्यूज़ चैनल के अंदर भी झांक के देखें और सारे न्यूज़ चैनल वाले देखें कि भाई साहब आपके यहाँ भी क्या हो रहा है टिप्स के नाम पर। दूसरा सवाल मैं उन दर्शकों से पूछूंगा जो कि फ्री में एडवाइजरी टिप्स लेते हैं। इसमें मैं हम सबको भी अंदर घेरे मिलूंगा। चाहे आप फ्री की टिप्स यूट्यूब चैनल से लेते हो, चाहे आप फ्री की टिप्स अपने टेलीग्राम चैनल पे लेते हो, चाहे आप टिप्स किसी बिजनेस चैनल से लेते हो, यार आप टिप्स क्यों ले रहे हो? आप इतने ग्रीडी हो कि आपको टिप्स के लिए पेमेंट नहीं करनी है। कोई चीज़ आपको फ्री में चाहिए, वो कॉल ऑप्शन आपको फ्री में चाहिए, कोई बता दे उसके कहने पे आप ले लेते हो। ऐसा करना चाहिए क्या? एक तीन सौ रुपए का ईयरफोन अगर आपको कहने को मैं बोल दूं ना, तो आप पांच बार अमेजॉन पे जाके उसके रिव्यू पढ़ोगे। एक दस हजार की टीवी खरीदनी होगी ना, तो दस बार आप उसके रिव्यूज पढ़ोगे, चार दुकानदार से पूछोगे और आठ घर वालों से पूछोगे। लेकिन कॉल ऑप्शन आप एक टेलीग्राम पे आई हुई टिप्स, एक सोशल मीडिया पे बैठे हुए किसी एक इन्फ्लुएंसर स्लैश यूट्यूबर, एक टीवी पे बैठे हुए so called stock market expert के नाम पे दौड़ के ले लेते हो, एकदम दौड़ के। और यहाँ पे SEBI ने पूरा दिखाया कि किस तरह से भागा दौड़ी करते हैं, किस तरह से शेयर प्राइस भागता है, रिकमेंडेशन देती है और वॉल्यूम्स में एकदम अनप्रेसिडेंटेड जंप देखने को मिलता है। इसी को तो मैनिपुलेट करते हैं ये सारे लोग। इसमें जरूरी नहीं है कि ये सिर्फ चलो बड़े न्यूज चैनल पे हो रहा है, ये सारा कारनामा आपके टेलीग्राम और यूट्यूब पे भी हो रहा है। लेकिन क्या होता है, सारी नजरें होती है टेलीग्राम, व्हाट्सएप, छोटे यूट्यूबर, छोटे इंसान, लेकिन यहाँ पे जो आपके ट्रेडिशनल बिजनेस चैनल पे हो रहा है ना, ये कुछ कम गलत नहीं है। ये सारी चीजें जो stock market के नाम पे, एडवाइजरी के नाम पे, टिप्स के नाम पर पूरा फ्रॉड चल रहा है ना, ये बहुत बड़ा फ्रॉड है। इनफैक्ट अभी एक्सिस बैंक का I think I think Axis mutual fund के, सॉरी एक्सिस बैंक नहीं, एक्सिस म्यूचुअल फंड के एक फंड मैनेजर का भी नाम आया था front running के केस में, उनका भी नाम आया था। तो बहुत बड़े बड़े लोग इस खेल में हैं। भारतीय stock market में ये गंदगी लगातार चल रही है और ये गंदगी का समाधान यही है कि आप जो दर्शक हैं, चाहे आप किसी सोशल मीडिया पे दर्शक हो, चाहे आप किसी बिजनेस न्यूज़ चैनल के दर्शक हो, आपको टिप्स के बेसिस पे एक्ट नहीं करना है। कृपया करके टिप्स के बेसिस पे रातों रात अमीर बनने के सपने आप लोग ना देखें, चाहे कोई भी दिखा रहा हो, चाहे कोई अपनी सोशल मीडिया पे पीएनएल दिखा रहा हो, चाहे कोई बड़े न्यूज़ चैनल पे बैठकर आपको बता रहा हो कि यार यही कॉल ऑप्शन कल को इतने टारगेट तुरंत चला जाएगा। आपको अपनी एनालिसिस करनी है या एक प्रॉपर एडवाइजरी लेनी है। प्रॉपर एडवाइजरी का मतलब है वो आपको वन टू वन एडवाइजरी करेगा और SEBI रजिस्टर्ड पर्सन होना चाहिए। इस तरह से जो पब्लिक को एक फ्री की टिप्स दी जाती है ना, वो फ्री है, समझो। फ्री का माल हमेशा आपके नुकसान के लिए ही होता है।
तो प्लीज़ बहुत ध्यान रखें, अपनी कैपिटल को सेफ रखें, इतना ही मैं आपसे कहूँगा। और ये SEBI की रिपोर्ट पढ़ोगे ना तो मज़ा आ जाएगा। SEBI ने पूरी डिटेल में बताई किस तरह से स्टॉक रिकमेंड किया गया। यहाँ पे आप देख सकते हो बलरामपुर चीनी पहले ही पोजीशन बना ली, मासूम traders ने खरीदा और उसके पाँच मिनट बाद बेच के इतना बड़ा बड़ा मुनाफा कमा लिया इन लोगों ने। अच्छा, एक और चीज़ मेरी माननी है कि यार जो सात करोड़ का, साढ़े सात करोड़ का फाइन लगा है ना, वो तो सिर्फ इतना है कि इन लोगों ने इतना पैसा गलत तरह से कमाया है, लेकिन ये जो traders के साथ, जो investors के साथ फ्रॉड हुआ है, उसकी पनिशमेंट कहाँ पे है? कहीं ना कहीं हमारे सिस्टम में वो पनिशमेंट मिसिंग है। तो I think इस पे SEBI को भी ध्यान देना चाहिए कि यार इसका कुछ ऐसा पनिशमेंट होना, सिर्फ ऐसा नहीं है कि यार जो पैसा लूज हो गया है, जो आपने अनफेयर मीन से कमाया, आप उसको रिकवर कर लो। ये कहीं ना कहीं से थोड़ा सा लोगों का नुकसान भी करा रहा है, क्योंकि अगर वो बंदा सात करोड़ कमा रहा है ना, तो उसके सामने retail दर्शकों ने कम से कम पंद्रह सोलह करोड़ गंवाए होंगे। तो एटलीस्ट ऐसा होना चाहिए कि जितना आपने अनफेयर मीन से कमाया उसका चार गुना पांच गुना पेनल्टी लगा के पैसा वापस आना चाहिए। और आगे के लिए मैं ये भी कहूँगा, अभी भी, अभी भी न्यूज़ चैनल पे कई सारे हैं, इनफैक्ट मेरे चैनल पे अगर आप आओगे, एक आते हैं एक्सपर्ट, मैं उनको ऐसा नहीं कहूँगा कि वो गलत कर रहे हैं या सही कर रहे हैं, लेकिन कई बार वो हीरो जीरो ट्रेड्स देते हैं, आप उनका देख सकते हो, मैंने अपने चैनल पे analysis डाली है, वो ट्रेड देते हैं, उस ट्रेड के दौरान ही मैंने कई बार वीडियो बनाई है कि ये ट्रेड क्यों नहीं काम करेगी, और सच में वो ट्रेड काम नहीं की है हीरो जीरो के नाम पर। और मैंने ये काम मल्टीपल टाइम किया। और बजट के दिन तो भाई बवाल इन लोग ने कर दिया था कि बजट के दिन हर समय कॉल ऑप्शन, और मैं बैठ के सोच रहा हूँ कि यार बजट के दिन बाजार में इतनी हाई वॉलेटिलिटी, इतनी हाई प्रीमियम में लोग आपको हीरो जीरो करवाने पे टिके हुए हैं। तो आप प्लीज़ ध्यान दीजिए। और ये कारनामा मतलब अभी भी चल रहा है और आगे भी चलता रहेगा। आज न्यूज़ में आया है, हम और आप चर्चा कर रहे हैं, परसों आप भूल जाओगे और इन्हीं के फैन फॉलोअर्स बन जाओगे। तो प्लीज़ ध्यान से काम करें, अपनी कैपिटल को प्रोटेक्ट रखें और किसी के भी कहने पे ना हो। भाई साहब आपका पैसा है, जिम्मेदारी at the end of the day आपको अपनी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी।